नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. मां दुर्गा की कृपा होना भला कौन नहीं चाहेगा, और अगर कोई कह दे कि क्रोधित है मां दुर्गा इस एक राशि पर, तो फिर तकलीफ होती है। जी दोस्तों, वैसे तो मां दुर्गा के ही हर कोई एक संतान है और मां दुर्गा कभी भी अपने संतान से क्रोधित नहीं होती, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा विश्वास करने पर, बहुत ज़्यादा आस्था रखने पर अगर आप फिर भी उनकी उपासना करते हैं, आस्था रखते हैं, श्रद्धा भक्ति करते हैं और मां दुर्गा की कृपा आप पर नहीं बन पाए, तब तकलीफ होगी। वैसे तो हमारे यहाँ दो बार नवरात्र मनाया जाता है, एक शरद ऋतु के शुरुआत में और दूसरा ग्रीष्म ऋतु आने से पहले, और दोनों नवरात्रों में मां दुर्गा की नौ अवतारों की अलग-अलग पूजा की जाती है। हमारे हिंदू धर्म में मां दुर्गा की अवतारों की अलग-अलग पूजा का बहुत महत्वपूर्ण है। और जब पाप दुनिया में अधिक बढ़ जाता था तब माता जी अपना नया अवतार धारण करके पाप का नाश करती थी। हमारे यहाँ माना जाता है कि पंडित विद्वान द्वारा रची गई हमारे धार्मिक ग्रंथों में भी यही लिखा है और लोग माँ की सेवा भक्ति करते हैं, उनकी कृपा बहुत मायने रखती है। माँ की कृपा होना हर एक के लिए बहुत ही ज़्यादा एक मान सम्मान, धन संपदा, सुख ऐश्वर्य का कारक माना जाता है। और सुबह शाम उनका नाम लेने मात्र से बहुत सारे संकट से हम बचे रहते हैं। अगर नवरात्रि में पूरी श्रद्धा और भक्ति से हम पूजा पाठ करते हैं तो माता रानी की असीम कृपा हम पे प्राप्त होती है। लेकिन माता रानी की भक्ति भाव पूर्ण श्रद्धा से उनका पूजा करने के बाद भी अगर अनुकूल परिणाम नहीं मिले तब तकलीफें होती है। वैसे तो बारह राशि मां दुर्गा के ही संतान हैं, पर एक राशि वैसे हैं जिन पर मां दुर्गा थोड़ी सी इसमें कृपा उनकी कम मिलेगी आपको, क्योंकि यहाँ पर कुछ ग्रहों की दशा चाल भी ऐसी है कि आपका मानसिक तनाव बढ़ा हुआ रहेगा और इस कारण आप थोड़े परेशान भी हैं। और इस नवरात्रि में देवी के क्रोध के कारण आपको थोड़ी सी क्रोध नहीं बल्कि माँ की कृपा कम होने के कारण थोड़ी सी परेशानियाँ भी, वैसे तो ग्रहों की बात होती है, माँ दुर्गा का उसमें हम नाम ले सकते हैं, पर कोई खास ज़्यादा परेशानी तो नहीं होगी। लेकिन अभी क्या हो रहा है, थोड़ा सा मंगल गड़बड़ चल रहे हैं और मंगल जो जीवन में शुभता पैदा करते हैं, जीवन को मंगलमय कर देते हैं, वही मंगल अगर थोड़ा गड़बड़ चले और वो भी मंगल 22 मई मार्च से लेकर 7 मई तक का वक्त मंगल आपके लिए अशुभ है। तो अशुभ मंगल हो सकता है थोड़ी सी परेशानी दे, इसलिए कह रहे हैं इस पूजा में आपको संभल के रहना है। माँ दुर्गा की कहीं अपने भक्तों को कभी नहीं छोड़ती, आप उनकी आराधना कीजिएगा भक्ति भाव से।
और ताकि मां दुर्गा मंगल के दुष्प्रभाव से आपको बचा सके। और आपको तो पता ही है, मंगल जब मांगलिक योग बनाता है, चोट चपेट दुर्घटना जैसी समस्या देता है, अलगाववादी सब सोच देता है या यहाँ पे भाग्य में अवरोध करता है, तब परेशानी बढ़ती है। तो दोस्तों, हम आपको बतला दें, एक राशि नहीं बल्कि छह राशि है जिन पर मंगल देव अपनी कृपा हटाए हुए हैं। पहला है मेष राशि, चोट चपेट से आपको बचना है, मतभेद जैसी समस्या है। वृषभ राशि, लग्न का मंगल मारक है, मांगलिक दोष बना हुआ है, पति पत्नी एक दूसरे से प्रेम से रहें। मिथुन राशि, बारहवें भाव में मांगलिक योग बना हुआ है, मंगल शनि का षडाष्टक योग भी बन रहा है, विवाहित महिलाएं सावधान रहें। कन्या राशि, अष्टम भाव का मंगल, पिता के घर का मंगल, पिता के स्वास्थ्य पर ध्यान देना है। जुए सट्टे लॉटरी से दूर रहिएगा, भाग्य में थोड़ा सा अवरोध पैदा कर रहा है। अब बात करते हैं तुला राशि। मृत्यु स्थान में बैठा हुआ मंगल आपको चोट चपेट दुर्घटना से आपको बचने की सलाह दी जाती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। धनु राशि, शनि की साढ़े साती चल रही है और लग्न में ही केतु शनिदेव विराजमान है और छठे भाव का मंगल, चोट चपेट से आप बचिएगा। अगर आप प्रेग्नेंट है, महिला है तो अपना ध्यान रखें, अपनी संतान का भी ध्यान रखें। वैसे मंगल यहाँ पे धन दौलत देता रहेगा, पर दुर्घटना से आपको बचना है। उपाय के तौर पर मां दुर्गा को लाल वस्त्र अर्पित कीजिएगा, लाल चुनरी अर्पित कीजिएगा, श्रृंगार की वस्तु अर्पित कीजिएगा। आपको सात मई तक सावधान रहना है। मां दुर्गा को मनाइए, अपनी कृपा माँ आपके ऊपर जरूर बरसाएंगी और इन समस्याओं से बचे रहेंगे। हम फिर मिलेंगे, धन्यवाद।